मणिपुर हिंसा मामले में महिलाओं को अपना निशाना बनाने वाला आरोपी अब गिरफ्तार हो गया है। राज्य के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने मुख्य आरोपी खोइरुम हेरादास के गिरफ्तार होने की पुष्टि की है। जी हां, आरोपी को राज्य के थाउबल जिले से गिरफ्तार किया गया है। आपको हम बता दें कि मणिपुर से खौफनाक वीडियो जो सामने आया है, जहां दो महिलाओं को नंगा करके उनके साथ गंदा काम किया जा रहा है, उसमें जो मुख्य आरोपी है अब वो गिरफ्तार हो चुका है। मणिपुर पिछले दो महीने से हिंसा की आग में लगातार जल रहा है और अब यहाँ से ये लड़ाई महिलाओं पर आ ठहरी है। दो महिलाओं को नग्न कर पहले सड़क पर घुमाया जाता है और अब वीडियो सामने आया है तो उस पर बवाल मचा हुआ था। उसके बाद महिलाओं को खेत में ले जाकर भीड़ ने उनके साथ गंदा काम भी किया। बताते हैं आपको पूरा मामला क्या है और सबसे बड़ी अपडेट इस खबर में ये है कि मुख्य आरोपी अब गिरफ्तार हो चुका है। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। मणिपुर पुलिस ने महिलाओं के साथ घिनौना कांड को अंजाम देने वाले एक आरोपी को हिरासत में लिया है। पुलिस के मुताबिक आरोपी की पहचान हेरादास के रूप में बताई गई है, जिसकी उम्र 32 साल है। 32 साल का ये आदमी दो महिला को नग्न अवस्था में पूरे गांव में पहले घुमाता है और उसके बाद जो पूरी टीम जो पूरी टीम थी पुरुषों की, उन्होंने मिलकर इन महिलाओं के साथ गंदा काम किया। जी हाँ, वायरल वीडियो की मदद से थौबल जिले से इस दरिंदे की गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तार किया गया आरोपी वीडियो में हरी शर्ट में दिखाई दे रहा था और अब ये पुलिस के कब्जे में है। मणिपुर हिंसा किसी से छिपी हुई नहीं है और अब इस हिंसा की आग जो है उसमें महिला की इज्जत को तार तार कर दिया गया है। पिछले दो महीने से जातीय जंग की ये हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही और अब मणिपुर से एक ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर रोंगटे खड़े हो जा रहे हैं। वीडियो में पुरुषों का एक समूह है जो कि गांव की कुकी समाज की दो महिलाओं को नंगा करता है और नग्न अवस्था में सड़क पर घुमाता है। पूरे गांव में वो महिलाओं को घुमाया जाता है और उसके बाद उनके साथ गैंग रेप कर दिया जाता है। और अब इस घटना का वीडियो सामने आने के बाद पूरा देश कांप उठा है। जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसके रोंगटे खड़े हो जा रहे हैं। इन आरोपियों को सजा देने की लगातार मांग की जा रही थी। इस मामले में अरविंद केजरीवाल, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने भी अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी। सभी मंत्री का यही कहना था कि इस पर तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए, लोगों की जो जो भी लोग उसमें शामिल थे उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। और इस घटना के बाद अब शांत रहने की जरूरत नहीं है, बल्कि आरोपी को सजा सुनाई जानी चाहिए, तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसी तमाम बातें कही जा रही थी। और आपको हम बता दें कि अब इस मामले का मुख्य आरोपी जो है वो पुलिस के हिरासत में है और जितने भी लोग इसमें शामिल थे अब उनको भी वीडियो के ज़रिए ढूंढा जा रहा है। मणिपुर की राजधानी इम्फाल से लगभग 35 किलोमीटर दूर कांगपोकपी ज़िले की ये घटना है। लेकिन खबर ये भी थी कि पुलिस का पहले कहना था कि ये मामला कहीं और का है, वीडियो पर जांच की जा रही थी और अब आरोपी को पुलिस ने गिरफ़्तार किया है। हालाँकि खबर लिखने तक सिर्फ़ एक आरोपी पुलिस के हाथ लगा है, लेकिन अब इस एक आरोपी के चलते बाकी और आरोपियों को भी पुलिस अपने हिरासत में ले लेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक वायरल होता हुआ वीडियो मणिपुर के कांगपोकपी ज़िले का बताया जा रहा है, जिसमें महिलाओं को बंधक बनाकर पहले उनका जो कपड़ा है वो खोला जाता है। चिल्लाती चीखती हुई महिलाएँ खुद को बचाने की गुहार लगाती हैं, लेकिन कोई उनका वहाँ नहीं सुनता। महिलाओं के बदन पर एक भी वस्त्र नहीं आपको वीडियो में दिखेगा। साथ ही महिलाएँ लगातार मदद की गुहार लगा रही होती हैं और बंधक महिलाओं के साथ भीड़ में मौजूद पुरुषों का गैंग जो है उन्हें गलत तरीके से कभी छू रहा है तो कभी महिलाओं को थप्पड़ मारा जा रहा है। ये घटना चार मई को हुई थी, लेकिन सोशल मीडिया पर अब जब ये मामला सामने आया तो लोग ये सब सुनकर ही सिहर जा रहे हैं। इस मामले को लेकर 18 मई को कांगपोकपी ज़िले में एफआईआर दर्ज किया गया। हालाँकि चौंकाने वाली बात यह भी थी कि पुलिस के द्वारा इस मामले में अभी तक कुछ खास जांच नहीं की जा रही थी। पुलिस का कहना था कि हम जल्द ही आरोपियों की गिरफ्तारी करेंगे और अब जब वीडियो वायरल हुआ, उस पर बवाल मचा तो आरोपी गिरफ़्तार हो गया है। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने भी एक निजी मीडिया में अपना इंटरव्यू भी दिया था और उस मामले में किए गए सवालों के जवाब में उन्होंने कहा भी था कि इस वीडियो पर हमने संज्ञान ले लिया है और अब तुरंत ही आरोपी की गिरफ्तारी होगी और जैसा कि मुख्यमंत्री ने कहा था और उसके बाद अब तुरंत ही हीरा दास नामक आरोपी को पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया है। अब उससे आगे पूछताछ की जाएगी और बाकी जो भी लोग इस कांड में शामिल थे उन्हें गिरफ़्तार किया जाएगा और आगे इस मामले में अब कार्रवाई होगी। पुलिस ने बड़ा एक्शन लिया है और अब इससे जुड़ी कोई भी नई जानकारी सामने आती है तो आप तक उसे हम ज़रूर पहुंचाएँगे। तब तक आप बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।